नमस्कार्ट, स्वागत है आपका आपके साथ, मैं हूँ देपिका नयाल दिवाली के बाद भाई दूज का त्योहार आता है इसलिए आज खास प्रोग्राम में मैं आपको बताओंगे कि कैसे तयार करें भाई के लिए थाली और कैसे करें भाई को तिलक हमने भाई दूज के लिए थाली सजाई है उसे गैंदे के फूलों से सजाया है उसमें रोली रखी है चावल रखा है जिससे हम भाई का तिलक करेंगे साथ ही दिया भी जलाया है कुछ खुले फूल रखे हैं कलावा रखा है मिठाई रखी है इसके अलावा भाई को देने के के लिए सुखा नारिल रखा है जो भाईदूज के मौके पर हर भाई को बहन देती हैं सबसे पहले हम भाई का तिलक करेंगे भाई का तिलक हमेशा हम सीधे हाथ से करेंगे और इस वाली फिंगर से करेंगे तिलक करने के बाद हम अक्षत लगाएंगे क्योंकि तिलक का कोई मह तो नहीं होता अगर आप अक्षत नहीं लगाते हैं इसके बाद हम भाई को कलावा बानेंगे कलावा हमेशा भाई के दाइने हाथ में बानते हैं यानि की सीधे हाथ में बानते हैं और कलावा बानते वक्त आपको यही कहना है कि आपके भाई की भगवान रक्षा करें कलावा बादने के बाद हम भाई को नारियल देंगे, इसके बाद हम भाई की आर्ति उतारेंगे, इसके बाद हम भाई का मुँ मीठा करेंगे, हमने भाई का मूँ मीठा करवा दिया है अब हमें भाई नेग देगा अगर भाई आपको नेग दे तो सीधे हास से दे और जब आप भाई से नेग ले तो सीधे हास से ही नेग को लेना है इसी तरीके से आपको भयादूज के मौके पर भाई का तिलक करना है आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा